नमस्कार दोस्तों मैं Valentine आपका UFS ट्रेइनर। आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लाने वाले है HHD टूल का part number five तो चला दोस्तों वीडियो करता है तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किसी भी MTK set की preloader file कैसे बना सकते हो सबसे पहले preloader file क्या होती है इसके बारा में वहता देता हूँ preloader file जो होती है जिन set का phone आप पोर्ट पे नहीं डाल सकते हो तो उसे preloader file की जर्रोत होती है हर MTK में एक preloader और एक preloader header होता है तो आप उसे किस तरह से कर सकते हो तो उसे को एक तरह का GPT header होता है guide partition table होता है जब तक उसमें आपका preloader नहीं होगा तब तक आपका phone port नहीं बनाएगा तो यहां पर आप देख सकते हो यहां पर कुछ भी नहीं है totally blank IC है इस IC में जैसे मैं MTK की scatter file डालता हूँ आपको यहां पर में दिखा देता हूँ यहां पर scatter file को select कर रहा हूँ तो जैसे कि कोई भी scatter file जैसे में upload कर देता हूँ तो यहां पर मैं जैसे scatter को ले लेता हूँ जैसे scatter में open कर दूंगा scatter के अंदर आप देख सकते हूँ कि यह सारे information आ जाएगी तो इसके अंदर आप देख सकते हूँ दो आपको आपको दिखाए रहा हूँ गाइगा नहीं तब तक यह आपका IC यह आपका mobile नहीं करेगा तो इसके लिए आपको दो फाइल की जो रोगिए तो उपर का जो है यह है आपका preloader header और यह जो नीचे का है यह आपकी preloader main है तो यह main file है और यह आपकी header file है यह दोनो फाइल को आप जब combine करोगे तब जाके IC का port बनाएगा तो इसे आप किस तरह से combine कर सकते हैं यह आप SDXC tool से कर सकते हो आप देख सकते हो कि आपको यहाँ पर जितने भी file है सभी file को मैं यह preloader upload हो जाएगी तो जितने भी GPT partition थे वो सारे के सारे partition शो करना हो जाएगा इस आप देखा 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 आपको चेक करता हूं थोड़ देर file है यही IC आपको कोई भी guide partition table नहीं दिखा रहता लेकिन अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पर यह सारे के सारे GPT आ मैं SDXC tool खोल रहा हूं so SDXC tool already मेरे पास है यहाँ पर मैं SDXC tool खोल दिया है इसमें आपको preloader file जो है देखा अभी यहाँ पर देख सकते हो एक EMC वाली universal preloader और EOFS वाली universal यह दोनों भी universal preloader file है हमें हम क्या करते हैं सबसे पहले EMC वाले preloader file को SDXC tool में open करते हैं आप दे होती है और जो नॉर्मल preloader होती है अभी मैं नॉर्मल सी preloader file भी यहाँ पर दर देता हूं देखे मैंने यहाँ पर जो mobile था अभी थोड़ देर पहले उसका करता है झाल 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 भी टिक कर दिया और उसके बाद को करना जिया है सिंप्ली एडिट में आना है और और इडिट में आने के बाद से लट बाट पे टिक करने यह स्टाटिंग वांग तो को हमारा एन में हो गया एक एंडेंग ब्लॉक हमने एंडेंग ब्लॉक हम ने कोपी किया था उसे यहाँ पेस्ट पार का पेस्ट हो गया जैसे पार सारव प्लॉक से छेट तो इससों सब को कंट्रॉल और कॉपी कर दैना है पूरी की पूरी फाइल को मैंने कॉपी कर लिया उसके बाद आपको क्या करना है कि यहां पे वापस आने और यहां पे जैसी आप आओगे यहां पे आपको राइट क्रिक करके पेस्ट राइट कर देना है यह पेस्ट इंसर्ट कर देना है तो पेस्ट इंसर्ट पे टिक कर कर दूंगा एंड स्लेव कर दूंगा आपकी डेस्टॉप पे और एक फाइल बन जाएगी जिसे बीन फाइल बोलेगे तो यह फाइल आपकी पन गई प्री लोडर फाइल और इस प्री लोडर फाइल को आप किसी भी फोन में यूज कर सकते हो पोड बनाने के रिए वैसे ही आ अब आपको किसी भी एंपिकी के से अधका प्री लोडर ले सकते हो कि है की अलग अलग हो तो किसे बीहिंगे कर ले सकते हो इसमें आपकी अलग सकते हो यहां पे झाल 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 झाल